तो chicken kebab gravy बनाने के लिए मैंने ये लिए हैं, मार्केट से परचेज़ किए हैं chicken kebab. ये रेडी टू फ्राई होते हैं और आप इनको फ्रोज़ कर सकते हैं 15 डिग्री सेंटीग्रेड पर। और इनको मैंने काट लिया है इस तरीके के छोटे छोटे पीसेस में। तो ये सारे कबाब मैंने ऐसे छोटे पीसेस में काटे हैं। और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल। और ये सारे कबाब मैं इस ऑयल में फ्राई करके निकाल लूँगी। तो पहले मैं एक कबाब डाल के चेक कर रही हूँ कि ऑयल गर्म हो गया है कबाब्स को फ्राई करने के लिए कि नहीं। तो तेल अच्छा खासा गर्म हो गया है तो अब मैं सारे कबाब तेल में ऐड कर दूँगी। या जितने आपने तेल डाला है उसके हिसाब से जितने कबाब इजीली फ्राई हो सके आप उतने कबाब ऐड कर दीजिए। और इन्हें अच्छे तरीके से इस तरीके का कलर आने तक मतलब गोल्डन ब्राउन कलर आने तक आप फ्राई कर लीजिए। तो मैंने एक स्लॉट निकाल लिया है, अब ये मैं दूसरा स्लॉट डाल रही हूँ कबाब्स का। तो इन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो ये सारे कबाब मैंने फ्राई कर लिए हैं। अब मसाला पीसेंगे तो मैं यहाँ पे हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और प्याज को एक साथ पीस लूँगी, इनका पेस्ट बना लूँगी मैं। और जो ऑयल मैंने लिया था कबाब को फ्राई करने के लिए, वही ऑयल मैं ले रही हूँ अभी ग्रेवी बनाने के लिए भी। तो मैं उसी ऑयल में ये सारा मसाला ऐड कर दूँगी और मसाले को अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। मसाले में मैं ऐड करूँगी नमक, हल्दी, लाल मिर्च और धनिया पाउडर। आप मिर्च और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। क्योंकि मैंने मसालों के साथ हरी मिर्च को भी पीसा है, इसलिए मैंने थोड़ी कम ही मिर्च रखी है, क्योंकि मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं और बच्चों को वैसे भी तीखा देना भी नहीं चाहिए। तो हमारा मसाला जो है वो अच्छे तरीके से भुन गया है। अब मैं इसमें कबाब ऐड कर दूँगी और आप अपने हिसाब से पानी डालिए कबाब में कि आपको थिक ग्रेवी चाहिए या पतली ग्रेवी चाहिए, तो उस हिसाब से मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है।
और अब मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। और गरम मसाला डाल के हम इसे ढक्कन लगा के पकने के लिए छोड़ देंगे। और ये पाँच मिनट बाद मैंने इसको खोला है तो कबाब एकदम पक चुके हैं, पानी पक चुका है। तो मैंने इसमें डाला है हरा धनिया और डाल रही हूँ साथ में थोड़ा सा घी। ये तो कबाब हमारे रेडी हैं। आप इन्हें चावल, रोटी या तंदूरी रोटी किसी के भी साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत टेस्टी लगेंगे। सो I hope ये डिश आपको पसंद आई हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।